दोस्तों, आपने सभी गाड़ियों की बैक लाइट लाल ही देखी होगी, ना हरी, ना पीली, ना बैंगनी। ऐसा क्यों? इसके पीछे भी एक वजह है। जैसे कि हमारी टैगलाइन है, हर चीज के पीछे एक वजह होती है। चलिए आज आपको बताते हैं सभी गाड़ियों की बैक लाइट लाल ही क्यों होती है। इसे समझने के लिए आपके पास रंगों के बारे में थोड़ा बहुत ज्ञान होना जरूरी है। आपने इंद्रधनुष तो देखा होगा, सभी जानते हैं कि इसमें सात रंग होते हैं और ये भी जानते हैं कि ये सात रंग एक साथ मिलाने से सफेद रंग तैयार होता है। ये तो हो गई इसकी बेसिक इंफॉर्मेशन। लेकिन इंद्रधनुष में जो रंगों का क्रम है वो क्रम भी बहुत कुछ बताता है, जैसे कि बेजानी ह पी नाला, बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। इसमें अगर हम ऊपर से नीचे आते हैं तो वेवलेंथ बढ़ती है और अगर नीचे से ऊपर जाते हैं तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती है। वेवलेंथ की अगर बात करें तो जिस कलर की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है वो कलर हमारी आंखों को सबसे पहले दिखता है। फिजिक्स के मुताबिक लाल कलर की वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होती है, इसी कारण हर गाड़ी के पीछे की लाइट यानी बैक लाइट लाल कलर की होती है। ये बेसिकली सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया है। इससे रात में चल रही गाड़ियां दूर से ही नजर आती है। अगर आपको इसमें अभी तक कंफ्यूजन है तो आप इसे सिंपल एग्जांपल से समझ सकते हैं। मान लो आप ए पॉइंट पर खड़े हो और आपसे 50 मीटर दूर बी पॉइंट है, जिस पर हरा, पीला, लाल, नीला और सफ़ेद कलर का बल्ब लगाया है। तो अब आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि आपकी आंखों को सबसे पहले कौन से कलर का बल्ब दिखेगा और सबसे आखिरी में कौन से कलर का बल्ब दिखेगा। दोस्तों, कमेंट करना ना भूलिए। वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें।